नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार आपका पुनः स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। आज यहाँ पर एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। सबसे पहले देखें तो आपका जो मिडिल फिंगर है ये पूरी तरह से झुक रही है, कर्व ले रही है रिंग फिंगर की तरफ। इसका मतलब है बहुत ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी आपको करना पड़ेगा। दूसरी बात यहाँ पे दिखाई दे रही है, आपकी हथेली की मिडिल फिंगर और आपकी हथेली की इंडेक्स फिंगर के जो तीसरा पोरवा है यहाँ पे एक छिद्र दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि पैंतीसवें वर्ष तक धन के मामले में तीन चीज़ों में से एक या दो चीज़ रही होंगी, या तो खर्चीला स्वभाव रहा होगा, या तो धन के महत्व को नहीं समझ पाए होंगे, या तो धन के मामले में कहीं ना कहीं संघर्ष रहा होगा। ये इसको दिखाता है। तीसरा, आपकी हथेली की बहुत शानदार आकृति दिखाई दे रही है। आकृति को अगर हम देखें तो पूरी तरह से आयताकार हथेली है और हथेलियों की जो कैटेगरी होती है उसमें जो उच्च कोटि की हथेली ये मानी गई है आकार के हिसाब से। ऐसे लोग जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं, ऐसे लोग एनालिटिकल किस्म के होते हैं, ऐसे लोग दार्शनिक होते हैं और जीवन में करियर के अगर मामला देखा जाए तो ऐसे लोगों को बोलने से, जिस काम में बोलने से ज़्यादा काम चलता हो या मस्तिष्क का ज़्यादा प्रयोग किया हुआ हो, ऐसे लोगों को ऐसा करियर सुटेबल रहता है, तरक्की देने वाला रहता है और ये लोग कामयाबी बहुत अच्छी पाते हैं। जिसमें शारीरिक मेहनत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती हो, पसीना खूब बहाना पड़ता हो, ऐसा करियर ऐसे लोगों के लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल नहीं रहता है। तीसरी बात अगर हम यहाँ पे देखेंगे, हथेली की रंगत। हथेली की रंगत बहुत खूबसूरत दिखाई दे रही है, एक गुलाबी कलर की दिखाई दे रही है। निश्चित रूप से भाग्य बहुत अच्छा है, आगे जो है भाग्यवान व्यक्तित्व की धनी होने वाली है। हर क्षण का आनंद लेंगे, हर क्षण का लुत्फ उठाएंगे, किसी भी मामले में हो, ये अच्छी दिखाई दे रही है।
तीसरी बात अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार से जो है सूर्य पे शानदार निशान बनते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब है दो लकीरें, आपको संतान सुख निश्चित तौर पे मिलेगा। अब बेटा हो या बेटी हो वो बात अलग है, संतान सुख मिलेगा ही मिलेगा, आगे चलकर आपको यश मिलेगा। अभी बहुत ज़्यादा नेगेटिव ऊर्जा, कुछ जिसको कहते हैं ना गुरु चांडाल योग, वो बना हुआ है, जिसके कारण चीज़ें ठीक नहीं हैं। इसका मैं उपाय दूंगा, विधिवत तरीके से करिएगा, बहुत अच्छा लाभ आपको होगा। लेकिन बाद के लिए ये बता रहा है कि जहां संतान सुख बहुत अच्छा मिलेगा वहीं आपको प्रसिद्धि मिलेगी, यश मिलेगा और विपुल संपत्ति का लाभ मिलने की संभावना को ये बता रहा है। बहुत अच्छा है। ये यहाँ पे स्पष्ट तरीके से बताता है कि अगर आप अपने काम को तन्मयता से करें, अपने काम पे फोकस रखें और ईमानदारी से करें, तो उसमें कहीं ना कहीं आपको प्रसिद्धि के साथ साथ जिसको कहते हैं ना मेडल का मिलना, पुरस्कार का मिलना, इस प्रकार की चीज़ों को ये दिखा रहा है। और आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत रहेगी, ये इन चीज़ों की ओर इशारा कर रहा है। ये बहुत अच्छी चीज़ें हैं। दो चीज़ें खराब हैं यहाँ पे। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो आपकी हथेली में जाल बना हुआ है और हथेली में विशेषकर इस प्रकार का जाल बनना अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि नाड़ी रेखाएं आपकी जो है मनी राहु का जबरदस्त प्रभाव है, उसके साथ साथ केतु खराब है तो केतु का प्रभाव है, बृहस्पति यहाँ पे जो है नीच अवस्था में बैठा हुआ है, तो यहाँ पे निश्चित रूप से गुरु चांडाल योग बना हुआ है। और जब हथेली में जाल बनता है तो सबसे पहला प्रभाव ये देता है मन पर और मस्तिष्क पे। मनी जीवन में उलझन बढ़ जाती है, क्रिएट हो जाती है। व्यक्ति ज़्यादातर कंफ्यूजन की स्थिति में रहता है। उलझन, कंफ्यूजन और दुविधा, ये चीज़ें हावी रहती हैं और व्यक्ति की जो निर्णय लेने की ताकत होती है वो क्षीण हो जाती है। व्यक्ति सही ढंग से डिसीजन नहीं ले पाता है कि करना क्या चाहिए और किस तरफ जाना चाहिए। दूसरा, जब ऐसी स्थिति आती है तो मन पे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है ना, मस्तिष्क पे पड़ता है, तो क्या होता है कि छोटी-छोटी चीज़ों में भी व्यक्ति जो है स्ट्रेस लेने बैठ जाता है, ठीक है, तनाव लेने बैठ जाता है और उसका तनाव जो है बहुत विस्तृत रूप ले जाता है, पूरी तरह से घर कर लेता है उसके बॉडी के अंदर, पंच तत्वों के अंदर। अब मेजर जो सप्त चक्र हैं उसके अंदर ये गलत चीज़ें भर जाती हैं और ईड़ा पिंगला के द्वारा जो श्वास प्रश्वासन होता है उसमें जो बाहर से जो है पॉजिटिव ऊर्जा अंदर आनी चाहिए थी, उसके बदले नेगेटिव ऊर्जा में वृद्धि हो जाती है और चीज़ें बिखराव की ओर आती हैं। ठीक है ना? दूसरा इसका जो प्रभाव है आपकी सेहत पे पड़ता है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, ये उसमें विकार देने की कोशिश करती है। तीसरा इसका जो प्रभाव है आपके रिश्तों पे पड़ता है, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता या कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां आ जाती हैं और कभी-कभी इसका प्रभाव जो है आपके सामाजिक, आपके प्रोफेशनल इन रिश्तों पर भी पड़ता है। कई बार आपने देखा होगा जब हथेली में ये नेगेटिव ऊर्जा होती है, साफ दिखाई देती है, जैसे आपकी हथेली में दिख रही है, तो आप किसी के लिए कुछ भी कर लो, अपना सर तक काट को डाल लो, कई सालों तक आपने किसी के लिए बहुत कुछ किया है, समझो आपने खूब जो है उसकी भलाई के लिए मेहनत कर ली, अपना तन मन लगा लिया, कि लास्ट में वही विरोधी बन जाता है, आपके अगेंस्ट खड़ा हो जाता है, आपको डुबाने की, आपको जो है बिखराव अवस्था में आप आ जाएं, आपको बुरा करने की सोचता है और फिर कोई भी रिश्ते जो है ढंग के नहीं रह जाते हैं। ये आपके अंदर नेगेटिव ऊर्जा है, न तो कोई प्रारब्ध है, न तो आपने इस जन्म में भी कोई गलत कर्म कर्म किए हैं, लेकिन इस नेगेटिव ऊर्जा के कारण आपके रिश्तों में बिखराव, अनमैनेज की स्थिति बहुत ज़्यादा आ रही है और आपको उसका यश नहीं मिल रहा है। चौथा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। ये हमेशा आपको आर्थिक रूप से कमज़ोर रखने की कोशिश करता है, आर्थिक रूप से दरिद्रता की ओर ले जाता है। धन का जो प्रबंधन है वो सही से नहीं हो पाता है। कितना भी धन आ रहा हो, खर्चे अपने आप आ जाते हैं, धन रुकता नहीं है, टिकता नहीं है, बरकत की कमी होती है और इसके कारण अलग प्रकार की चीज़ें उभर कर आती हैं। पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव इसका पड़ता है आपकी डेवलपमेंट पे और आपकी प्रोग्रेस पे। आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था, वो सफलता का स्तर कहीं ना कहीं क्या होता है, डाउन होने बैठ जाता है। अब ये नेगेटिव ऊर्जा किस चीज़ के कारण है? यहाँ पे दो चीज़ें इसमें दिखाई दे रही है। एक तो दिखाई दे रहा है कि जिस जगह पे आप रहते हैं, क्योंकि सबके हाथ में है लगभग आपके, तो जिस जगह पे आप रहते हैं उसमें कहीं ना कहीं वास्तु दोष है।
तो उस वास्तु दोष को ठीक कैसे किया जाए, एक छोटा सा बहुत कारगर उपाय मैं आपको लिख के दे दूँगा, आप उसको जरूर करें। और अपने शरीर से नेगेटिव ऊर्जा कैसे बाहर लाए, इसके लिए भी मैं एक वनस्पति स्नान आपको दे रहा हूँ, एक योगा आपको दे रहा हूँ, जरूर करें। अगर सूर्य क्रिया भी कर सकते हैं, वैसे जो है अपने देश के बाहर करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन अगर वहाँ पे माहौल हो कर सकते हैं तो दिव्य सूर्य क्रिया भी दूँगा, उसको भी जरूर करें तो चीज़ें बेहतरीन होंगी, सुंदर अवस्था में आ जाएँगी, ठीक है ना। अब दूसरा देखिएगा आप ध्यान से, ये आपका मणिबंध है, ठीक, और मणिबंध की रेखाएँ विशिष्ट स्थान रखती हैं, इसका बड़ा फायदा जीवन में होता है। यहाँ पे आभास हो रही है पहली रेखा पूरी तरह से ठीक नहीं है, और ये रेखा बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये स्वास्थ्य की रेखा है। ये रेखा आपके स्वास्थ्य के बारे में, आरोग्य के बारे में और तंदुरुस्ती के बारे में बताती है। जब ये रेखा पूर्ण न हो और छोटी-छोटी गौण रेखाओं से कटी हो तो ऐसे व्यक्तियों को अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए। खास करके जब यहाँ पे नेगेटिव ऊर्जा भी हो तो चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, बहुत बड़ी चीज़ें तो नहीं होंगी। ये नहीं कहूँगा मैं कि बहुत बड़ी बीमारी हो जाएगी या जिसका इलाज ही ना हो ऐसी बीमारी हो जाएगी, लेकिन ये मानसिक रूप से व्यक्ति को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। और जब व्यक्ति मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है तो जाहिर सी बात है शारीरिक व्याधियां भी आती हैं, शारीरिक परेशानियां भी आती हैं। तो आपको मेडिटेशन, योगा इत्यादि चीज़ें जरूर करनी चाहिए। और छोटी-मोटी कुछ चीज़ें चल रही हो तो डॉक्टरी सलाह जरूर लेना चाहिए। धीरे-धीरे इन चीज़ों के कारण चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, आरोग्य का मामला हो, तंदुरुस्ती का मामला हो, ठीक होने बैठ जाता है। अगर आप नियमों का पालन करेंगे तो तीन वर्ष के बाद से आप देखेंगे आपका जीवन ज़्यादातर बदल चुका होगा स्वास्थ्य, आरोग्य और तंदुरुस्ती के मामले में। दूसरी रेखा ये है, ये रेखा बताती है संपत्ति और धन के बारे में, और ये आपके करियर और धन की रेखा से संबंध रखती है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें बहुत अच्छी हैं, लेकिन आपने देखा होगा इस रेखा को भी बहुत सारी रेखाएँ काट रही हैं। धन तो आएगा लेकिन टिकना, उसका मैनेज होना थोड़ा सा जो है गड़बड़ अवस्था में दिखाई दे रहा है। इसको भी ठीक करने के लिए अपने सातों चक्रों को, मेजर जो चक्र हैं उनको एक्टिव रखना होगा। और इसके लिए मैं एक प्रकार का योगा दे रहा हूँ, दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, जरूर करें।
तीसरी रेखा का आभास हो रहा केवल पूरी तरह से नहीं है। ये रेखा है आपकी सुख की रेखा। ये रेखा जितनी स्पष्ट होती जाएगी, सुंदर होती जाएगी, वैसे वैसे आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का, अपने ऐश्वर्य भोगने का पूर्ण जो है सुख की प्राप्ति होगी। इन चीज़ों को भोगेंगे आप। अब ये तीन रेखाएँ थोड़ा सा दिखाई दे रही है, इसका मतलब है कि आपका पूर्व जन्म तो बहुत अच्छा था, जिसके कारण अच्छी नॉलेज की प्राप्ति हो रही है और अच्छे प्रकार का धन घर में आ रहा है। लेकिन यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दिखाई दे रही है, रेखाओं का जाल दिखाई दे रहा है और कहीं भी हथेली में रेखाओं का जाल अच्छा नहीं होता है। ये बता रहा है अभी कुछ समय तक, लगभग तीन साढ़े तीन वर्षों तक जीवन में संघर्ष को यथावत रखेगा और जीवन में कहीं ना कहीं ये क्या करेगा, आपके अंदर चिंताओं को भरा रखेगा। कोई ना कोई चिंता रहेगी, एक चिंता से निजात पाएँगे तो चिंता फिर भी रहेगी और कई बार बेवजह की चिंताएँ भी रहने की संभावना दिखाई दे रही है। तो इन सब के लिए वनस्पति स्नान और योगा दे रहा हूं, उस चीज को जरूर करें। दिव्य सूर्य क्रिया भी कर सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। अब तीसरी चीज देखिएगा जरा ध्यान से, ये जो फिंगर है आपकी, इसके नीचे का जो ये भाग होता है ये बड़ा मायने रखता है, क्योंकि ये जुपिटर का माउंट है। यही भाग है जो हमारे जीवन में सबसे बड़ा पॉइंट है। अब ये देखिएगा आपका शनि की तरफ देख रहा है। जब भी ये शनि की तरफ देखता है तो परिवार को लेके चिंताएँ देता है। और यहाँ पे आप देखेंगे ये साधारण अवस्था में बैठ गया है और आपके अंदर भी ये साधारणता दे रहा है, सामान्य व्यक्तित्व की आपको ले जा रहा है। और ऐसे में किसी भी व्यक्ति की हथेली हो, चाहे महिला हो पुरुष हो, और चाहे आपका राइट हैंड हो चाहे लेफ्ट हैंड हो, अगर जुपिटर का माउंट साधारण है तो आपके पास कितनी भी अच्छी नॉलेज हो, अच्छा ज्ञान हो, उसको इंप्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं देता है ये। ऐसे में आपका जो वैवाहिक जीवन है, उस जीवन का जो चरम सुख का भोग है, उसके बीच में ये परिस्थितियाँ खड़ी करता है। इस मामले में अगर बृहस्पति ऐसे है, संतान को लेके चिंताएँ होती है। ऐसे में पैतृक संपत्ति का बहुत अच्छा जो है फ़ायदा नहीं हो पाता है। ऐसे में धन के मामले में भी ये आपको कहीं ना कहीं माइनस की अवस्था में ले जाता है और सभी प्रकार के जो सुख हैं, जो मानव जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, बृहस्पति के इस प्रकार साधारण होने से उनमें भी साधारणता आती है। और कई बार ऐसे लोगों को एक शिक्षक नहीं मिलता, मानी सही समय पे सही दिखा, दिशा दिखाने वाला नहीं मिलता है। और कहीं ना कहीं इसके कमज़ोर होने से, इसके साधारण होने से जीवन में संघर्ष की स्थिति आ जाती है। और कभी-कभी ऐसे जातक हों, जातिकाएं हों, अपने आप को अकेला महसूस करते हैं अगर गुरु ऐसा है। इसका विशेष उपाय दे रहा हूं, बहुत छोटा उपाय है, जरूर करेंगे, आपको जबरदस्त लाभ होगा। एक बात का ध्यान रखिएगा, खासकर जो पेशे से रिलेटेड लोग हैं, चाहे वो महिला हो पुरुष हो, और चाहे आपका लेफ्ट हैंड हो चाहे आपका राइट हैंड हो, अगर इसमें बृहस्पति ऐसा है, साधारण अवस्था में आने बैठ गया, तो शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है। अगर आप इन क्षेत्रों में कार्य कर रहे हैं या कार्य करने की सोच रहे हैं तो चीज़ें बहुत सामान्य रहेंगी। आपको डबल ट्रिपल मेहनत करने के बाद बहुत कम सफलता मिलेगी। अगर इन क्षेत्रों में आप काम करने की सोच रहे हैं या काम कर रहे हैं तो आप अपने बृहस्पति को जरूर मजबूत कीजिएगा, आपके लिए बहुत शानदार रहेगा। तो जो भी परेशानियां हैं आपकी गुरु चांडाल योग के कारण इसमें चल रही है, जो साढ़े तीन वर्षों तक चलेंगी, और उपाय आपको करने ही होंगे जिससे ये पूरी तरह से घर न करे। और साढ़े तीन वर्षों के बाद अगर आपने सही से उपाय कर लिए तो पूरी तरह से आप इनसे निजात पा सकते हैं। ये संभावना भी यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है। फिर अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का जो सुख है आपको मिलेगा ही मिलेगा। आपकी हथेली की लकीरें बोल रही है। ये उंगली देखें तो पूरी तरह से झुक रखी है इस तरफ। धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद चीज़ों में सफलता मिलेगी। कई बार दौड़ा धूपी का काम भी करना पड़ सकता है। ये उंगली इस तरह से यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा हमेशा बनी रहेगी। आगे चलकर इसका फायदा भी मिलेगा। इससे बड़ी है, इससे छोटे है, निश्चित तौर पे जीवन में यश की प्राप्ति होगी, सम्मान मिलेगा ही मिलेगा और इससे मन प्रसन्न रहेगा, खुशनुमा माहौल रहेगा।
धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में कमी दिखाई दे रही है। और जो व्यक्तित्व है वो भी पूरी तरह से निखरता वो नहीं दिख रहा है और इसका प्रभाव आपके दाम्पत्य जीवन पर भी पड़ रहा है, व्यक्तित्व को छोड़कर भी। तो यहाँ तक नाखून बढ़ाएँ नेचुरल तरीके से तो जबरदस्त फायदा होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी है। ये बहुत अच्छी चीज आपके अंदर है। हृदय रेखा पूरी तरह से आपके देवगुरु बृहस्पति को छू रही है। इसका मतलब है आपका व्यक्तित्व सबके लिए सोचने वाला है। बुद्धिमत्ता भी बहुत अच्छी है, बुद्धिमान भी हैं आप, तेजस्वी भी हैं। प्रेम के मामले में हृदय से बहुत अच्छी हैं। जिसको भी प्रेम करते हैं अपने अंतःकरण से प्रेम करते हैं, अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व आपका है। हाँ, स्वाभिमानी जरूर है और स्वाभिमान में कई बार अभिमान का पुट भी आता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन इससे कोई दिक्कत भी नहीं है। पूर्णतः विश्वासी है, विश्वास किया जा सकता है, ऐसा व्यक्तित्व आपका है, जिसको कहते हैं निर्मल हृदय का व्यक्तित्व। और बृहस्पति के पुष्ट और सुंदर होने पे ये बता रहा है कि आगे चलकर चाहे आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी कोई काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ व्यक्तित्व आपका रहेगा, श्रेष्ठ जीवन आप व्यतीत करेंगे, ये स्पष्ट दिख रहा है। एक यहाँ से और मस्तिष्क रेखा पे मिल रही है, एक यहाँ से चलकर इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है। तो ये यहाँ पे एक गुणा का चिन्ह बन रहा है। आगे चलकर क्या घटित होने वाला है भविष्य में, इसको लेकर कहीं ना कहीं आपको पहले ही आभास हो जाएगा, क्योंकि आपकी छठी इंद्री पूरी तरह से आगे चलकर विकसित अवस्था में आ रही है, खास करके इकसठवें वर्ष से, 61 ईयर से कहीं ना कहीं अध्यात्म आपके अंदर पूरी तरह से आ जाएगा। गुरु कृपा जबरदस्त दिखाई दे रही है और उसके कारण से आप धर्म अध्यात्म में जो एक्चुअल चीजें हैं वैज्ञानिक तरीके से देखने की, वो आपके अंदर आ जाएगी। ये बहुत अच्छी है छठी इंद्रिय का विकसित होना। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखेंगे, आपकी मस्तिष्क की रेखा इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है और एक यहाँ पे जो है इस प्रकार का जो है बनता हुआ दिख रहा है।
यहाँ पे देखेंगे तो क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहेगी आगे चलकर, और जो विवेकवान व्यक्तित्व है वो जागृत होता हुआ दिखाई दे रहा है। लंबी और हवाई यात्राओं का जीवन में मौका मिलता हुआ दिख रहा है। एक से ज़्यादा स्रोतों से अर्थोपार्जन का करने का आप प्रयास भी करेंगे। लेकिन जब तक बृहस्पति कमजोर है तो चंद्रमा का मस्तिष्क रेखा पे प्रभाव पड़ने के कारण जो है चिंतातुर स्वभाव भी बना रहेगा, इसमें कोई दोहराई नहीं दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे देखेंगे हम, एक रेखा इधर आ रही है, एक रेखा इससे निकल कर आगे चल रही है, ये बहुत अच्छा है ये। लेकिन ये जितनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी थोड़ा संघर्ष देगी आपके जीवन में। लेकिन ये चीज़ें कहीं ना कहीं एक से ज़्यादा स्रोतों से अर्थोपार्जन करने का जो प्रयास है वो सफलता की स्थिति में पहुंचाएगा आपको। जीवन की रेखा देखें तो कहीं ना कहीं एक पूर्ण रूप में तो नहीं है, लेकिन इस प्रकार से दिखाई दे रही है, बहुत अच्छा है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना बढ़ रही है और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धर्म में, अध्यात्म में रुचि बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। एक रेखा इधर भी है, ये कहीं ना कहीं आगे चलकर भाग्यशालिता दिखाई दे रही है। आपका कोई भी काम नहीं रुकेगा, आगे चलकर कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएं हो जाएंगी और आपका काम चल जाएगा। ये इस प्रकार की चीज़ों को दिख रहा है। शुक्र का अगर हम पर्वत देखते हैं तो घूमने फिरने के बहुत ज़्यादा शौकिया रहेंगी। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नई प्रकार का फैशन हो, नई प्रकार के कपड़े हो या मार्केट में नई प्रकार की चीज़ें हों। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा रुझान रहेगा, चाहे लग्जरी लाइफ हो या अल्ट्रा लग्जरी लाइफ हो, और ये आपको ग्लैमर की तरफ भी ले जाएगा, चकाचौंध की तरफ ले जाएगा, यश जरूर दिलाएगा, आपकी पर्सनैलिटी को खूब निखारेगा, विशेषकर 61 ईयर से ज़बरदस्त चीज़ें दे रहा है। लेकिन अभी अगर देखें तो किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रही होती है, चिंताएं भी साथ-साथ में चल रही होती हैं, छोटी-छोटी चीज़ों पर भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेना, जिसको कहते हैं तनाव की स्थिति आ जाना, एकदम जिसको कहते हैं ना क्षण भंगुर वाली चीज़ें, वो स्पष्ट दिखाई दे रही है। तो योगा दे रहा हूँ, जरूर करें। वही निम्न मंगल दे, क्षण भंगुर वाला गुस्सा भी ये पैदा करता हुआ दिख रहा है। कंफ्यूजन, उलझन, चिड़चिड़ापन, इस प्रकार की चीज़ें दे रहा है। दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसमें इसका उपाय दूंगा, जरूर करेगा, आपको लाभ होगा।
यहाँ पे देखें तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा जीवन में, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा और कहीं ना कहीं ऐसा व्यक्तित्व तो आगे उभर कर आएगा जो भी आपसे मिलेगा वो कंफर्टेबल फील करेगा। आपका बृहस्पति ठीक नहीं है, इसका उपाय दे रहा हूँ। शनि की स्थिति देखें तो यहाँ पे उठा हुआ है, ये बेवजह की चिंताएं देता है या कोई ना कोई ऐसी वजहें पैदा करता है जो तनाव को हमेशा बनाए रखे और सुबह उठने में ये व्यक्ति को आलस्य की प्राप्ति करवाता है, थोड़ा गंभीर व्यक्तित्व देता है। ये बहुत अच्छी बात है, ये बहुत अच्छा है आपका, ये मैंने पहले बता दिया। बुध की स्थिति भी आपकी अच्छी है, थोड़ा हरी सब्जी है, हरे फल हैं, हरी दालें हैं, इनका सेवन करें, आपके लिए बहुत शानदार रहेगा। आगे जाके फायदे बहुत अच्छे हैं, लेकिन साढ़े तीन वर्ष तक अभी और आपको इसी रूप में उतार चढ़ाव और उलझन की स्थिति का सामना करना पड़ेगा, लेकिन उपाय दे रहा हूं, जरूर करें। चंद्रमा धीरे धीरे आपका बहुत ज़्यादा उभार ला रहा है, तो ये मन को विचलित करता है, मन की एकाग्रता को भंग करता है और मन में तनाव और परेशानियों की स्थिति रखता है। मन को अच्छा नहीं लगता है, मन को व्याकुल रखता है, मनी मन ठीक नहीं रहता है, ऐसी स्थितियां ये देता है। तो कहीं ना कहीं गुरु की पूजा, उनकी आराधना नियमित रूप से करें, आपका चंद्रमा ठीक होगा और जल का सेवन ठीक ठाक करें तो आपके लिए बेहतरीन रहेगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।